हाई चटोरों कैसे आप सभी मेरे चैनल में आपका फिर से सागत है पिछली वीडियो में देखा कि आप घर में आसानी से पूंजी के लड़ू कैसे बना सकते हैं जो खाने में बहुत ही टेस्टी हो लाजवाद थे आपने अगर वो वाली वीडियो हमारी नहीं देखिए तो वीडियो में आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं वो किनारे जो आई बटन है उसमें आपको वीडियो सो कर रहा होगा उसमें क्लिक करके देख सकते हैं इस वीडियो में सीखेंगे कि हम घर में आसानी से जो चावल की जो वीटी-वीटी जो खीर होती है जो तेहारों मे और अच्छे चिपर में जब मैमान आते हैं तब बनाते हैं तो ये आसानी से हम घर में कैसे बना सकते हैं कुछी मिंटों में इसको बनाना होता है जो खाने में बहुत ही टेस्टी हो लादयवाब होती है हम इसको थोड़ा सा नहीं तरीके से बनाएंगे जो खाने में क्रीमी लगेगी बहुत अच्छी अस्वादिस्ट लगेगी चलिए सुरू करते हैं आप जो 9 वाले कषा है और पर टे हैं यह और ताल जाते हैं। थोड़े से मोटे मोटे लगते है। वह वाले चावल यूट करना है। जातातर ये जो रासं की दूकान होती है उसमी बिलते हैं नहीं मार्केट में आपको आसानी सी मिल जाएंगे। हम में इसमें क Ama На कमे यए आपको आसानी सी मिल जाएंगे। पकाने के बाद देखिए यह हमारे चावल अच्छी तरह से पक चुके हैं जो एस्टरा पानी है इसको हम अच्छी तरह से इसको और गर्मा देंगे थोड़ी हाई हेट में ताकि जो एस्टरा पानी है इसका जो खतम हो जाएगा और जो चावल पके हुए है उसको थोड़ा सा हम अच्छी तरह से दवा दवा के मैस कर देंगे ताकि जो हमारी जब खीर जब बनेगी तो बहुती क्रीमी टेक्स्टर आएगा और खाने में बहुती लाजवाब और स्वाजिस्ट लगेगा आप कभी भी इसे तिवार में महमान आए तब आप इसे बना सकते हैं होली में दिवाली में कभी भी आप बना सकते हैं अगर आप इसको एक बार बनाएंगे और लोगों को खिलाएंगे तो खाने में बहुत अच्छा और टेस्टी लगेगा और आपी तारी भी करेंगे इसको हम अच्छी तरह से मैयस कर लेएंगे देखी इस तरह से हम देरे-देरे किसी कर्शी की मदद से आक्षी तरह चलाते रहेंगे ताकि जो हमारे चावल है अच्छी तरह से मैयस हो जाएं और जो एस्ट्रा बचा हुआ पानी है वो भी इसमें खतम हो जाए देखी इस तरह से हम चलाते रहेंगे तक हमारे जो चावल है वो मैस हो जाए हम इसमें सेक्रिट चीजें हम यूज करेंगे जो असानी से घर में उपलब हैं जो होटल वाले सेफ वाले फाइब स्टार वाले जो नहीं बताते हैं जिस से हमारे खीर बहुत ही टेश्टी और लाजवाब बनेगी आप एक बार बनाएंगे खाते रह जाएंगे आपके जो घर में मयमान आएंगे वो भी आपकी तारीक परेंगे इस खीर की एक खासियत है कि आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं अरा आप इसको स्टोप करके रखना चाहें तो इसे दो से तीन दिन तक रख सकते हैं, चौते दिन मत रखिए, नहीं तो ये इसका जो तूद का स्वाध है, वो हल्का सा खटापन होने लगेगा, इसको हम अच्छी तरह से मैस करते जाएंगे, जब तक इसका जो पानी है, पानी प अच्छी तरह से पकाएंगे, ताकि इसका जो मस्टर है, मस्टर पूरी तरह से खतम हो जाएंगे, इसको हमें मस्टर खतम ही करना है, इसको पानी बिलकुल भी नहीं रखना है, अगर हम इसमें पानी रखेंगे, तो जो हमारा खीर की जो क्रीमी नेस होगी, वो कम हो दूद ही उतकर ये करीबन एक लीटर हमारे पास दूद है इस तरह से हम इसमें डाल देंगे हम इसको डालने के बाद जो हीट है हीट को हमें स्लो रखना है नहीं तो अगर हम इसको थोड़ा सभी हाई हीट कर देंगे तो जो हमने जूद इसमें डाला हुआ है वो जल जाएग तो इसका स्वाद अच्छा नहीं लगेगा बहुत ही बेकाल लगेगा और ये जो खीर है खीर हमारी महचने लगेगी लोगों को भी इसे पसंद नहीं हाता अगर हमाई खीर जाल जातो इस तरह से हमने इसमें दूप डाल दिया है जो बागी बचा हुआ दूद है वो भी इसम उचर इस धाइव आपको सिगुरेट सीद नहीं पताते हैं कि कौौन सा दूर ईूच करना Begin सा दूद नहीं उच करना है जो गय का दूद होता है वो थोड़ा सा पतला होता है जिससे खीर में जो क्रीमीनेस होती है वो नहीं आती है जो भैस का होता है वो थोड़ा सा मोटा होता है जिससे हम खीर में और भी मिठाईयों में यूद करते हैं जिससे बहुत ही अच्छी और स्वादिष्ट चीजे बनती हैं इस तरह से हम अपने इसमें प्रैस का एक लीटर दूप डाल देंगे डालने के बाद इसको हरका सा धीमी धीमी आज में इसको चलाएंगे यही इसका सीक्रिट तरीका है कि हम इसे धीमी ही आज में पकाएं ताकि यह जो बाद में यह पकेगी तो बहुत अच्छी और टेस्टी लगेगी इस तो खा के मज़ा आ जाएगा फिर बाद में हमारे पास जो स्वाद बढ़ाने के लिए थोड़ी सी सुगर है इसमें हमने बूरा चीनी ही उच्टी है आप चाहे तो मूटी दाना वाली चीनी भी उच्ट कर सकते हैं लेकिन इ अपने हसाब से मीठा कर सकते हैं हमें तो मीठा थोड़ा सा कम पसंद है इसमें हमने चीनी डाल दिया है और पास से दस मिनिट तक इसको पकाया है पकाने के बाद देखिए इसमें अबाल आ रही है देखिए कितना अच्छा लग रहा है कितना अच्छा लग रहा है देखने कि अरह इसके ऐसे चलाने के बाद हमारे पास दो चुटी हरी-ळैची है इसको भी तोड के इसमें डाल देंगे। सिह रिक तरीका इसमें ये भी है कि आ इस OH के साथ ही डालिये। इतना पीजो में स्वाद होता है इतना इतना कवार में ボास्टा होता है। में बढ़ने के बाद में असे हटा सकते हैं बढने के बाद में इस तरह से हम इसमें इलाची डाल देंगे और जो detecting हीत हीत को हल्का सब बढ़आदेंगे ताकि दीवी दीवी आज में जो दूद है दूद के साथ जो चाओल ही हमारे अच्छी तरह से छी तरह घां GOK इस वाद बढ़ाने के लिए हमारे पास थोड़ा सा काजू है काजू भी इसमें डाल देंगे इस तरह से आप और भी ड्राइफूड डाल सकते हैं जैसे किसमिस है बादाम है और इसमें मखाने भी आप डाल सकते हैं जिस हसाब से आपको अपने ड्राइफूड डालना है उस चछीगरी डाल देंगे तो ये धूर हमारा फड जाएंगा इस तरह से हम, जो अपने काजू है काजू डाल दिया, यह तो जी मैं तर प्त HAS यादा काजू ही मृसुद है इसı तरह से हमने काजू डाल दिया काजू दीरे दीरे कर्ची से चलाते रहेंगे ताकि जो क्रीमीनेस होती है इसकी बनी रहे इसको जो क्रीमीनेस होता है अगर हम थोड़ा सा हाडली इसको जल्दी जल्दी चलाएंगे तो जिसका जो क्रीमीनेस होता है उसका खतम हो जाएगा इस तरह से हम अपने ये जो क्रीमीनेस हो तहरा से हम जो हमारी हीट को थोड़ा सा मेडियम करतेंगे तक कि नीचे से लगे नहीं इस तक से धी धीमि जी मिया अंच में अच्छी तरह से लग रहेंगे कि darauf कितना अच्छा सा कलर आया हुआ है। कितना अच्छा लग रहा है देखने में। इस तरह से हम पार केर को पकाएंगे। पकाने के बाद यह हमारे पास सेक्रेट आप जो बड़े बड़े शेप और धाबे वाले आपको नहीं बिताएंगे। ये थोड़ा सा हम इसमें छुट्की वर नमक डाल देंगे नमक डालने से आप जो हमारा जो स्वाध होता है सब कुछ बैलेंस हो जाएगा चुट्की सा ही डालेंगë ज्यादा नहीं डालना है थोड़ा सा नमक डालने के पाद इसको अच्छी तरह से चला देगे चलाने के पाद इसमें एक बात का विसेश कर ध्यान रखिए कि जब भी आप इस खीर को पूजा के लिए बनाते हैं किसी परव के लिए बनाते हैं तो इसको इसमें नमक मट डालिये जो हमारे पूजा के लिए जब बनती है तो उसमें नम्क नहीं डाला जाता है इस तरह से हम अच्छी तरह से चलाएंगे दिखी कितना अच्छा सा लगड़ा कितना क्रीमीनेस आगया इसमें एक बार इसको जरूर बनाईए कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए कि कैसे बनी है आप लोग कमेंट नहीं करते हैं और इस पर जो हमारा वीडियो है बहुत ही लेटा रास के लिए हम आपी चाहते हैं क्योंकि थोड़ा सा मैं बिजी रहता हूँ परड़े मैं वीडियो नहीं डाल पाता हूँ आप फरड़े वीडियो देखें लेकिन हमारा वीडियो नहीं मिलता है जिसके बजे से आपको नाराज ही होती है उसके लिए मापी चाहते हैं अप हम जब भी डालेंगे तो ये करीबन दोपार के दो बजे ही वीडियो हमारा आता है इस तरह से हम खीर को चलाने के बाद हमारे पास ये milk powder है इससे milk powder डालने के बाद ये जो हमारी खीर है बहुत अच्छी और creaminess हो जाए इस तरह से हमने खरीबन एक चमच दूद पाउडर डाल दिया है पाउडर डालने के बाद है इस तरह से डालने के बाद इसको अच्छी तरह से जो हीट है हिइट हीट को हलका सा हम बढा देंगे जो हमारे दूद पाउडर है वह भी अच्छी से mail अच्छी मेंद हो ही जो हमारे हाई बह caldowski बहुत है कि लोग कहते हैं कि बजन हमारा नहीं बढ़ता आए हमें सरीब हैं चगाराते हैं उनकेवारों यह क्रस भी बहुत ही टेस्टिए और याज़बाव रहे तो उनको बहुत ही अच्छा और ताकत मैसूस होगा उनको बहुत ही अच्छा लगेगा लेकिन जो जब भी गर्मती मैलाओं को खिलाएं तो चीनी की ज़के आप जो धागे वाली मिस्री होती है या फिर उसमें आप सहद भी यूद कर सकते हैं बस चीनी मत यूद करिए चीनी हम चलाएंगे देखी हमारी खीर कितनी अच्छी से लग रही कितनी अच्छा लग रहा है देखने में इस तरह से आसानी से आप घर में जो दूद की खीर है खीर आप घर में असानी से बना सकते हैं और हमें जो आपकी जो रेस्पी है रेस्पी हम खीर की और भी आप को समझ सकें और आपके सार्शेर कर सकें इस सरह से हमारी खीर स्यार हो गई है फिर आम किसी बॉल में निकाल लेंगे इस तरह से देखि कितनी अच्छी से लग रही है इसको हम फ्रेज में भी रख सकते हैं इस्टोर करके आप फ्रेज में एक दू दिन तक रख के आप थंडी जो खीर है आप इसको खा सकते हैं, इसको बहुत अच्छी लगेगी, फिर हम इसे अपने ड्राइपूट से गानिस करेंगे, फिर क्या खाईए, खिलाए, सुस्क्राइब करके जाएए, मैं चला